कार्तिक महा महत्तम अध्याए 18 हरे कृष्णा राधे राधे कार्तिक महा महत्तम के अध्याए 17 में हमने भगवान विश्णू के पाशन जिनका नाम सुशील और पुन्नेशील है कि सुन्दर कथा का शवन किया था आज इस अध्याए 18 में अनकूट और गोवधन पूजा के बारे में चांगते हैं शुरू करते हैं सुनाती हूं मैं पुरान की सीधी सच्छी बात अठारवा अध्याय कार्तिक का मुक्ति का पत्तात राजा प्रिथु ने पूछा हे नारज जी क्रिप्या करके अनकूट तथा गोवधन का महत्तम कहिए तब नारज जी कहने लगे कातिक सुधी एकम को गोवधन पूजा तथा अनकूट होता है इस दिन प्रिथ्वी पर गोवर का गोवधन बना कर उसका पूजन करे फिर अनकूट बनाए इस दिन गोवधन तथा बैलो को अभूशन से सजाना चाहिए उस दिन उनसे सवारी का काम नहीं लेना चाहिए तथा गोवधन का पूजन करे पूजा के बाद गोवधन जी से प्रातना करते हुए कहे प्रिथ्वी को धारन करने वाले को वर्धर आप गोकुल की रक्षक है फगवान शी कृष्ण ने आपको अपनी भुजाव पर उठाया था आप मुझे कोटी-कोटी गव्वे प्रदान करें लोग पालों की जो लक्षमी धेनू रूप में स्थित है और यक के लिए घृत प्रदान करती है वे मेरे पाप को द के बीच में निवास करूं इस तरह कहें पूजन के बाद पहले ब्रह्मनों को भोजन कराए फिट स्वैम भोजन करें गव तथा व्रिशव का पूजन करें दिन के तीसरे भाज में मार्क पालिका पांधित इसी दिन जामात्र यानि जमाई का पूजन भी होता है राजा-प पांधन के समय जब लखश्मीजी समुद्र से उत्पन हुए तब वें विष्णु जी से प्याय गए इससे आनदित होका समुद्र ने भगोन विष्णु की स्थूति कि पाला विश्णू जी कहा कि वरदान माको यह सुनका समुद्र ने कहा यह भगवन आप लक्ष्मी ज कार्तिक सुधी एकम को दमात का पूजन करता है वह सब पापों से जूट जाता है कार्तिक महा महत्तम अध्याय 18 समापत कल कार्तिक महत्तम के अगले अध्याय को सुनेंगे तब तक नाम जाप करते रहें और याद रखेगा कल्यू केवल नाम अध्यारा इसलिए प्रेम से मन स ब्रिप भाव से हर सास के साहिए यँयान किटेलर हरे क्रिश्ण रेक्रिश्ण खिंगी ये इसलिए हरे राम हुड़िए जय श्रीक्रिश्ण